पूरे देश में आज राग बारा बजे से सम्कूर देश में सम्कूर लॉकडाउन होने जा रहा है हिंदुस्तान को बचाने के लिए हिंदुस्तान के हर नागरिप को बचाने के लिए आपको बचाने के लिए आपके परिवार को बचाने के लिए आज रात बारा बज़े से गरों से बहार निकलने पर पूरी तरफ पाबंदी लगाए जा रही है देश के हर राज्य को हर केंद्र सासिक प्रदेश को हर जिले हर गाव हर कस्पे हर गली मौले को अब लॉकडाउन किया जा रहा है यह एक तरफ से कर्फ्यू ही है जंता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बार जंता कर्फ्यू से ज़्यादा सक्ट कोरोना महामारी के खिलाब मिरनायक लड़ाय के लिए यह कदम अब बहुत आवश्यक है निश्यत तोर पर इन लॉकडाउन की एक आर्थिक कीमत देश को उठानी पड़ेगी लेकिन एक एक भारतिय के जीवन को बचाना आपके जीवन को बचाना आपके परिवार को बचाना इस समय मेरी भारत सरकार की देश के हर राचे सरकार की हर स्थानिय निकाई की सबसे बड़ी प्राफित्ता है और इसलिए मेरी आप से प्रार्थना है और मैं हाज जोड़के प्रार्थना करता हूँ कि आप इस समय देश में जहां भी है वही रहे अभी के हालात को देखते विए कि देश में लोकडाउन 21 दिन का होगा तीन सब्ता का होगा और जब मैंने पिछली बार आपसे बात की थी तब मैंने आपसे कहा था कि मैं आपसे कुछ सब्ता मांगने के लिए आया हूँ आने वाले 21 दिन हर नागरिप के लिए हर परिवार के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है एक्सपर्स की माने तो कोरोना वायरस की संक्रमन साइकल तोड़ने के लिए कम से कम 21 दिन का समय बहुत एहम है अगर ये 21 दिन नहीं समले तो देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाए अगर ये 21 दिन नहीं समले तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाए और मेरे बात एक प्रधान मंति के तौर पर नहीं आपके परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूं इसलिए बाहर निकलना क्या होता है ये 21 दिनों के लिए भूल जाए गर में रहे गर में रहे और एक ही काम करें कि अपने घर में ही रहे साथियों आज के फैसले ने देश व्यापी लॉकडाउन ने आपके घर के दरवाजे पर एक लक्षमन रेखा खीच दी है आपको ये याद रखना है कि घर से बाहर पढ़ने वाला आपका सिर्फ एक कदम आपका सिर्फ एक कदम करोना जैसी गंभीर महामारी को आपके घर में ले आ सकता है आपको ये याद रखना है कि कई बार कोरोना से संकरमित व्यत्ती शुरुवात में बिल्कुल स्वस्तन लगता है वो संकरमित है इसका पता ही नहीं चलता है और इसलिए एहतियात बरतिये अपने घरों में रहिए वैसे जो लोग घर में हैं वो सोचल मीडिया पर नए नए तरीकों से बहुत इनोवेटिव तरीके से इस बात को बता रहे हैं एक बैनर जो मुझे भी पसंद आया मैं आपको भी यह बहुत कम शब्दों में संदेज दिखाना चाहता है कोरोना यानि कोई रोड पर ना निकले कोरोना यानि कोई रोड पर ना निकले झेरन को बोड़न यानि कोरोना यानि को बिर नानिए कोई भी उड़ता है